नाला सोपरा से दिन दहाडे एक बच्चे के डूबने की खबर सामने आ रही है मामला नाला सोपरा पूर्व के गाला नगर स्थित मनपा तलाओ का है जहां तीन बच्चे दुपेर के तीन बच्चे तलाओ के गेट से चलांग मार कर तैरने गए थे लेकिन एक बच्चे को टेरना नहीं आता था जिसके वज़े से वह डूब गया बच्चे का नाम रवींद्रक कटियार बताया जा रहा है जो गाला नगर में रहता था हाला कि तलाव पर मनपा की दमकल विभाग भी पहुची थी लेकिन लाश का कुछ पता नहीं चल पाया बच्चे लोग 3 बजे का सब्बच्चे आया थे यहां पर जिसमें से दो बच्चे चले गए और इक बच्चंग डूब गया जिसका रभी मेंदिकर के नाम था उसका चार बजे के असपास से फायर का ओफिसर यहां आया थे और 2 गंडा सबकुछ देखने बाद चले गए औ और जब हमने फायर ऑफिसर पालो से बात किया तो उनका कहना है कि हमने बहुत सोधा हो नहीं मिले अब राद बार में वाड़ी उपर आएगे तो सुबह हम निकालेंगे तो यह कलापर वाई है बीमसी का और उसके यहां पर कोई सेफ्टी नहीं है तो हमस्का में सेफ्टी रह तरफा हुआ है तो उनको यहां रहना चाहिए और यहां कोई यहां दिखने रहे के बच्चे अंदर कैसे आये मंगा वहीं है जब कोई सेकुरिटी गार्ट नहीं है तो तभी तो बच्चे आए तीन मजए का सपास जो की सुबह साम का टाइमिंग रहता अगा शुबह मौनि जब दे गई थी और कहां थे जिनको यहां पर भी हमसी पगार दे रही है वो बंदे कहां थे सब का कि अ कर लोग्ड पर अ कि अ कि अ